आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is what is the pattern of inheritance for a sex linked allele? अगर हम बात करें आपका जो इनहेरिटेंस होता है वो आपका ट्रांसफर होता है या ट्रांसमिशन होता है करेक्टर्स का from one generation to another, या फिर हम कहें one generation to second generation. अब अगर हम बात करें आपका जो पैटर्न होता है इनहेरिटेंस का किसी भी सेक्स लिंक्ड एलील के अंदर, तो हमारा क्या है options, every affected person has an affected parent, unaffected parent can produce children who are affected, unaffected mothers have affected sons and daughters who are carriers, none of these. तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है कि every affected person has an affected parent, इसका मतलब कोई श्योरिटी नहीं है कि आपका अगर मेल है वो अगर अफेक्टेड है तो आपकी फीमेल क्या हो सकती है, अनअफेक्टेड भी हो सकती है, पर इसमें every affected person has an affected parent, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो जाता है। फिर अगर हम बात करें आपका unaffected parent can produce children who are affected, अब अगर पेरेंट्स ही अनअफेक्टेड है तो आपके चिल्ड्रन कैसे अफेक्टेड हो सकते हैं जब हम बात करते हैं सेक्स लिंक्ड एलील की, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो जाता है। थर्ड है unaffected mothers have affected sons and daughters who are carriers. अब अगर अनअफेक्टेड मदर है तो इनके अगर सेक्स लिंक्ड है तो आपका डबल एक्स क्रोमोसोम्स पे इन पे नहीं देखने को मिलता, पर अगर आपका जो फादर है वो तो अफेक्टेड हो सकता है, तो अगर आपका फादर अफेक्टेड है और मदर अगर अनअफेक्टेड भी है तो भी आपके सन्स और डॉटर है वो आपके कैरियर्स हो सकते हैं, क्योंकि अगर एक्स आया तो आपकी डॉटर कैरियर होगी और अगर आपका जो वाई आता है तो इसका मतलब है आपका जो सन है वो कैरियर है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। With this thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।